यशायाह भविशवक्ता की पुस्तक अध्याय 25 यशायाह 25 हे यहवा तु मेरा परमिश्वर है मैं तुझे सरा हूँगा मैं तेरे नाम का धन्यवाद करूँगा क्योंकि तूने आश्चेरे कर्म किये है तूने प्राचिनकाल से पूरी सच्चाई के साथ युक्तिया की है ऐसा उजार दिया कि वह नगर नहीं रहा वह फिर कभी बसाय न जाएगा इस कारण बल्वंत राज्य के लोग तेरी महमा करेंगे भैंकर अनजातियों के नगर में तेरा भैमाना जाएगा क्योंकि तू दिनों के लिए संकट में उनका कड़ और दरिद्रों के लिए जब भ उचार के से बचने के लिए उनका शरन स्थान और तपन में चाया का स्थान हुआ जैसा निरजल देश में तपन बादल की चाया से थंडी होती है वैसा ही तू परदेशियों का कोलाहल और भैयानों कों का जैजकार बन्न करता है और सेनाओ का यहोवा इसी परवत पर सब देशों के लोगों के लिए ऐसी जेवनार करेगा जिसमें भाती-भाती का चिकना भोजन और नित्रा हुआ दाखमदू होगा चिकना भोजन तो उत्तम से उत्तम और नित्रा हुआ दाखमदू बहुत ही नित्रा हुआ होगा और जो परदा सब देशों के लोगों पर पड़ा है और जो घुंगट सब अन्य जातियों पर लटका हुआ है उन दोनों को वह इसी परोत पर नाश करेगा वह मृत्यू को सदा के लिए नाश करेगा और प्रभु यहोवा सभों के मुख पर से आसु पोश्ट डालेगा और अ यह कहा जाएगा कि देखो हमारा परमेश्वर यही है हम इसी की बाट जो होते आये है यह हमारा उद्धार करेगा यहोवा यही है हम इसकी बाट जो होते आये है हम इससे उद्धार पाकर मगन और आनंदित होंगे क्योंकि इस परोत पर यहोवा का हाथ सरवदा बना रहेग और मौवाब अपने ही स्थान में ऐसा लताड़ा जाएगा जैसा पुवाल घुरे के जल में लताड़ा जाता है और वह उसमें अपने हाथ इस प्रकार फैलाएगा जैसे कोई तैरते हुए फैलाए हूँ परम्तु वह उसके गर्व को तोड़ेगा और उसकी चतुराई की और वह तेरी उची उची और दुढ़न नगर के घेरो और शहर पनाओं को जुकाएगा और नीचा करेगा और भूमी पर गिराकर मिट्टी में मिला देगा